मैं डॉक्टर लक्ष्मी नारायण, प्रवक्ता इतिहास, राजकीय मॉडल संस्कृति वरिष्ठ माध्यमिक विद्यालय ततारपुर इस्मुरा रेवाड़ी, हरियाणा, आप सभी विद्यार्थियों का आज के व्याख्यान में स्वागत करता हूँ। विद्यार्थियों, आज के अपने अध्याय का नाम है विद्रोही और राज, अठारह का आंदोलन और उसके व्याख्यान। आज इस व्याख्यान में जो उपविषय हम पढ़ने जा रहे हैं वो है अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के कारण। और विद्यार्थियों, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के कारण जानते हैं। सन अठारह सौ सत्तावन ईस्वी क्रांति को भारत का प्रथम स्वतंत्रता संग्राम कहा गया है। यह अंग्रेजी राज के खिलाफ एक व्यापक जन क्रांति थी जो पूरे भारत में फैली। 19वीं सदी के भारतीय इतिहास की यह सबसे महत्वपूर्ण घटना है। साथ ही भारतीय जनमानस और सिपाहियों के साहसिक बलिदान की एक गौरवपूर्ण गाथा है। इसके बाद यह घटना राष्ट्रीय आंदोलन में आज़ादी के दीवानों के लिए सदैव प्रेरणा स्रोत बनी रही है। विद्यार्थियों, किसी भी क्रांति की पृष्ठभूमि में अनेक छोटी-छोटी घटनाएँ होती हैं जो बाद में कारण कहलाती है और एक विशेष घटना होती है जिसके कारण क्रांति भड़क उठती है, शुरू हो जाती है, वो तात्कालिक कारण कहलाती है। तो आओ इसके कारणों को जानते हैं। सबसे पहले हम जानेंगे अफवाहें व भविष्यवाणियाँ, दूसरा सामाजिक व धार्मिक कारण, तीसरा सैनिक कारण, चौथा आर्थिक कारण, पांचवा राजनीतिक कारण, छठा अवध में क्रांति के कारण। आप मैप में क्रांति का क्षेत्र देख रहे हैं। जो ये नक्शा है भारत का, जिस पे हरा रंग है, ये सारा अंग्रेजों के अधीन था और जो लाल लाइन है इसके अंदर का भाग, यहाँ पर क्रांति भड़क उठी थी और कोई ना कोई घटना कहीं ना कहीं भारत के हर हिस्से में हुई थी। तो आओ एक बार इस कारणों को जानते हैं। सबसे पहले देखते हैं अफवाहें व भविष्यवाणियाँ। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का सबसे प्रमुख कारण अफवाहों व भविष्यवाणियों को माना गया है। कंपनी की सत्ता के खिलाफ यह विद्रोह न तो पहला था और न ही कोई अचानक आया उबाल था। इससे पहले भी भारत के विभिन्न भागों में कंपनी शासन के विरुद्ध अनेक छोटे-छोटे विद्रोह हो चुके थे, जिन्हें बुरी तरह कुचल दिया गया था। इन्हीं की श्रृंखला में यह एक व्यापक विद्रोह था जो विदेशी सत्ता के खिलाफ एक स्वतंत्रता आंदोलन बन गया।
क्रांति का तात्कालिक कारण भी एक अफवाह ही मानी गई है। आओ उसको देखते हैं पहले। क्रांति का तात्कालिक कारण चर्बी वाले कारतूस माना गया है। विद्यार्थियों, तात्कालिक कारण वो कारण होता है जिस कारण से वह घटना आरंभ हो जाती है। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति जिस कारण से आरंभ हुई उसको तात्कालिक कारण कहा गया। वो तात्कालिक कारण था चर्बी वाले कारतूस। क्रांति को आरंभ करने का प्रमुख कारण चर्बी वाले कारतूस माने गए हैं। इन कारतूसों पर चर्बी लगी हुई थी। अठारह सौ सत्तावन के आरंभ से ही सिपाहियों में एक अफवाह थी कि नए दिए गए कारतूसों में गाय व सुअर की चर्बी लगी हुई है। इन चर्बी लगे कारतूसों से हिंदू व मुसलमानों दोनों को ही अपना धर्म भ्रष्ट होने का भय था। ये कारतूस बंगाल आर्मी को दी गई एनफील्ड राइफल के लिए विशेष तौर पर तैयार किए गए थे। इन कारतूसों पर चिकने कागज की सील लगी थी जो मुंह से काटनी पड़ती थी। आप विद्यार्थियों चित्र में एनफील्ड राइफल और कारतूस दोनों देख रहे हैं। ये कारतूस हैं, इसके ऊपर ये कागज है, इसको मुंह से काटना पड़ता था और इस पर चर्बी लगी होती थी। इसी तरह से ये एनफील्ड राइफल है, इस राइफल में यह कारतूस प्रयोग किया जाता था। भारतीय सैनिकों को पहले पहल यही राइफलें दी गई थी। अंग्रेजों ने इसे अफवाह बताया है तथा इस अफवाह का स्रोत भी उन्होंने ढूंढने का प्रयास किया है। राइफल इंस्ट्रक्शन डिपो के कमांडेंट कैप्टन राइट ने अपनी रिपोर्ट में लिखा था कि दमदम स्थित शस्त्रागार में काम करने वाले नीची जाति के एक खलासी ने जनवरी अठारह सौ सत्तावन के तीसरे सप्ताह में एक ब्राह्मण सिपाही से पानी पिलाने के लिए कहा। ब्राह्मण सिपाही ने यह कहकर अपने लोटे से पानी पिलाने से इनकार कर दिया कि नीची जाति के छूने से लोटा अपवित्र हो जाएगा। रिपोर्ट के मुताबिक इस पर खलासी ने जवाब दिया कि वैसे ही जल्दी ही तुम्हारी जाति भ्रष्ट होने वाली है, क्योंकि अब तुम्हें गाय और सुअर की चर्बी लगे कारतूसों को मुंह से खींचना पड़ेगा।
यह अफवाह फैलती चली गई। खलासी ने जो बताया था, उसने जाकर के अपने बैरिक में स्थित सभी सैनिकों को बताया और वहाँ मुस्लिम सैनिक भी थे तो एक तरफ़ ब्राह्मण सैनिक भी थे। और इस कारण से वहाँ ब्राह्मण सैनिकों में मंगल पांडे ने विद्रोह कर दिया। इस तरह से विद्यार्थियों, मंगल पांडे अंग्रेज़ों के विरुद्ध हथियार उठाने वाले पहले क्रांतिकारी माने गए हैं। तो ये पहला कारण था चर्बी वाले कारतूस और इसी कारण से अठारह की क्रांति आरंभ हुई। अन्य छोटी छोटी घटनाएँ भी थी विद्यार्थियों, जो आम जनता को अंग्रेज़ों के खिलाफ भड़का रही थी, अंग्रेज़ों के खिलाफ उनमें वैमनस्य पैदा कर रही थी। ऐसी एक घटना थी आटे में गाय व सुअर की हड्डियों का चूरा। एक अफवाह यह भी फैली हुई थी कि हिंदू और मुसलमानों का धर्म भ्रष्ट करने के लिए अंग्रेज़ों ने आटे में गाय व सुअर की हड्डियों का चूरा मिला रखा है। इस बात को लेकर भी जनता में असंतोष था। शहरों और छावनियों में सिपाहियों और आम लोगों ने आटे को छूने से मना कर दिया था। इस तरह की अफवाह से भी आम जनता और सैनिकों में अंग्रेज़ों के खिलाफ घृणा भर रही थी। एक घटना यानी कि अफवाह एक और भी है कि धर्म परिवर्तन की अफवाह। यह अफवाह भी फैली हुई थी कि अंग्रेज़ हिंदुस्तानियों को ईसाई बनाना चाहते हैं। इस अफवाह से भी आम जनता में बेचैनी थी। इन बेचैनियों ने लोगों को अगला कदम उठाने के लिए झिंझोड़ दिया। ये अफवाह नहीं थी विद्यार्थियों, यह भी एक सत्य घटना थी। उस समय ईसाई मिशनरी भोले भाले आदिवासियों को और हिंदुओं को, सभी लोगों को ईसाई बनाने में लगी थी। गांव-गांव चपातियाँ बांटने की भी एक अफवाह उस समय फैली हुई थी जिस समय क्रांति आरंभ हुई। अंग्रेज़ों को इन दिनों गांव-गांव में चपातियाँ बांटने की रिपोर्ट आ रही थी। बताते हैं कि एक आदमी रात में गाँव के चौकीदार को एक चपाती तथा पाँच और चपातियाँ बनाकर अगले गाँव में पहुँचाने का निर्देश दिया जाता था और यह सिलसिला यूँ ही चलता जाता था। चपातियाँ बांटने का मकसद ना उस समय स्पष्ट था और ना ही आज स्पष्ट हो पाया है, परंतु इस बात में कोई शक नहीं कि लोग इसे किसी आने वाली उथल पुथल का संकेत अवश्य मान रहे थे। परंतु अंग्रेज़ों ने इसको ऐसे माना है कि ये चपाती बांटने की घटना ये थी कि गांव-गांव मैसेज दिया जा रहा था कि भाईचारा बढ़ा लो, आप सभी इकट्ठे हो जाओ और कोई ना कोई क्रांति होने वाली है।
प्लासी के युद्ध के सौ साल की अफवाह, इन अफवाहों के साथ साथ यह भी बात फैली हुई थी कि अंग्रेज़ों का राज सौ साल ही रहने वाला है और 23 जून अठारह सत्तावन को सौ साल हो जाएँगे, क्योंकि विद्यार्थियों 23 जून सत्रह सौ सत्तावन को प्लासी के युद्ध के बाद अंग्रेज़ों का राज भारत में स्थापित होता चला गया था। इसलिए अफवाह फैली कि अंग्रेज़ सिर्फ़ सौ साल राज करने आए हैं, इसलिए 23 जून अठारह सत्तावन को उनके सौ साल पूरे हो जाएँगे। ऐसी भविष्यवाणी की अफवाह फैली हुई थी कि अब इस साल अंग्रेज़ों का राज समाप्त होगा। इस कारण भी आम जनता में अंग्रेज़ों को भगाने की भावना भड़की। रेल तार आदि की अफवाह। उन दिनों भारत में रेलवे तार लाइनों का बड़े ही जोरों पर काम चल रहा था। अर्थात रेल की लाइनें बिछाई जा रही थी और टेलीग्राम के लिए तार लाइनें बिछाई जा रही थी। आप देख रहे हैं खंभे पर टेलीग्राम की तार लाइनें। इसी तरह से रेल की लाइन भी आप देख रहे हैं। आम जनता में ये अफवाह फैली कि अंग्रेज़ हमें इन तारों पर लटका कर मारेंगे या रेल के नीचे हमें काट करके मारेंगे। और उपरोक्त अफवाहों से भी इस अफवाह को और अधिक बल मिला और जनता अंग्रेज़ों के खिलाफ भड़कने लगी थी। एक अफवाह सैनिक क्षेत्र में भी फैली हुई थी, लाल गुलाब घुमाने की अफवाह। इसको भी कई अंग्रेज़ अधिकारियों ने, उस समय के अंग्रेज़ अधिकारियों ने अपने संस्मरणों में लिखा है। लाल गुलाब क्रांति का प्रतीक माना जाता है। कुछ अंग्रेज़ अधिकारियों का मानना है कि उन्होंने सैनिकों के पास लाल गुलाब देखा था। इससे अंग्रेज़ों ने माना कि लाल गुलाब सेना की बैरिकों में घुमाकर सैनिकों को क्रांति करने का संदेश दिया जा रहा था। इस तरह से अनेक अफवाहें जनता में फैली हुई थी और जो सभी क्रांति के लिए उन्हें प्रेरित कर रही थी। विद्यार्थियों, इन अफवाहों, भविष्यवाणियों को बल कैसे मिलता था? यह एक विचारणीय बिंदु है। इस तरह की बातों पर विश्वास उनके भय, उनकी आशंकाओं, उनके विश्वासों और प्रतिबद्धताओं पर कहीं चोट को प्रस्तुत कर रही थी। लोगों के जहन में गहरे दबे डर और संदेह की अनगूंज सुनाई देती थी। इन भय और आशंकाओं को बल अंग्रेज़ों द्वारा भारतीय समाज व राजनीति में हस्तक्षेप के कारण मिल रहा था। इस तरह हमने देखा कि इन अफवाहों और भविष्यवाणियों के कारण अठारह क्रांति को बल मिला।
अफवाहों और भविष्यवाणी के बाद सामाजिक व धार्मिक कारण भी क्रांति के देखते हैं। अफवाहों में विश्वास लोग सामान्य रूप से विश्वास नहीं कर रहे थे। इसके पीछे अंग्रेज़ों द्वारा भारतीय धर्म और समाज में हस्तक्षेप भी था। अंग्रेज़ भारतीय समाज व धार्मिक बुराइयों में कुछ सुधार लाना चाहते थे, जिसे भारतीय जनता ने अपने धर्म और समाज में हस्तक्षेप समझा और उनकी भावना अंग्रेज़ों के खिलाफ हो गई। विद्यार्थियों, इन सामाजिक और धार्मिक क्षेत्र में हस्तक्षेप में पाश्चात्य शिक्षा का भी बड़ा रोल था। 1835 ईस्वी में लॉर्ड मैकाले ने अंग्रेज़ी शिक्षा प्रणाली को भारत में लागू किया कि भारतीय अब अंग्रेज़ी में पढ़ेंगे, आधुनिक शिक्षा पढ़ेंगे। अब हमारी वेदों की, पुराणों की शिक्षा, रामायण और महाभारत की शिक्षा नहीं दी जाएगी, अब पाश्चात्य शिक्षा व भारतीयों को दी जाएगी। लॉर्ड मैकाले ने ऐसा तय किया। इस शिक्षा के साथ साथ जब शिक्षण संस्थाएँ खोली गई तो उन शिक्षण संस्थाओं में भोले भाले भारतीयों को ईसाई धर्म में परिवर्तित करने लगे। अर्थात शिक्षण संस्थाओं में ईसाई धर्म व पाश्चात्य संस्कृति का प्रचार धड़ल्ले से किया जाने लगा और इस तरह से ऐसी शिक्षा दी जाने लगी जिससे कि भारतीय ईसाई धर्म अपना लें। इसलिए भी भारतीय जनता नाराज़ हो रही थी। इस शिक्षा की एक खूबी और भी थी, अर्थात स्वयं मैकाले ने भी इस शिक्षा का क्या उद्देश्य बताया है विद्यार्थियों, हम ऐसे भारतीय पैदा करना चाहते हैं जो रंग और रक्त से भारतीय हों लेकिन विचारों से अंग्रेज़ हों। इस तरह के भारतीय हम पैदा करना चाहते हैं। इसका जनता पर गलत प्रभाव गया और जनता अंग्रेज़ों के खिलाफ भड़कने लगी। विद्यार्थियों, अंग्रेज़ों ने भारतीय समाज में फैली कुछ बुराइयों को दूर करना चाहा, जो समाज की एक बहुत बड़ी कुरीति थी और धब्बा थी, समाज पर कलंक थी। इसकी पहल लॉर्ड विलियम बेंटिंक के समय में, जो 1828 से 1835 तक भारत के गवर्नर जनरल रहे थे, उसके समय में हुई।
उस समय समाज सुधारक राजा राम मोहन राय का भी साथ उन्हें मिला था और उनके समय में समाज की अनेक बुराइयों को दूर करने के लिए सती प्रथा, बाल विवाह व कन्या वध इत्यादि रोकने के लिए कानून बनाए गए। आप चित्र में देख रहे हैं बाल विवाह का चित्र और एक महिला का सती होते हुए चित्र। महिला आग में जल करके अपने पति के साथ मर जाती थी, जो एक बहुत बड़ी बुराई थी। इसी तरह छोटे छोटे बच्चों का विवाह कर दिया जाता था, ये भी एक बहुत बड़ी बुराई थी। इनको दूर करने का अभियान चलाया। इसी तरह अठारह सौ छप्पन ईस्वी में विधवा पुनर्विवाह कानून भी आया, जिसमें प्रमुख भूमिका ईश्वर चंद्र विद्यासागर ने निभाई। उन्होंने सबसे पहले अपने पुत्र का विवाह ही एक विधवा के साथ किया। और इस तरह से ये भी एक बुराई थी भारतीय समाज में कि विधवा होने पर महिला दूसरा विवाह नहीं कर सकती थी, बल्कि उसे सफ़ेद वस्त्र पहनने पड़ते थे और अपने केस भी कटवा कर रखने पड़ते थे। ऐसी बुराई को भी उस समय दूर करने का प्रयास किया गया। इसी तरह से कन्यावध भी कर दिया जाता था। कन्या का जन्म भारतीय समाज में कुछ लोगों में बुरा माना जाता था और जन्म पर ही उसका वध कर देते थे। तो ये भी एक बहुत बड़ी बुराई समाज में थी। इन बुराइयों को रोकने के लिए अंग्रेजी सरकार ने कानून बनाए और राजा राम मोहन राय और ईश्वर चंद्र विद्यासागर जैसे समाज सुधारकों का उन्हें साथ मिला, परंतु उस समय की रूढ़िवादी जनता ने इनको सीधा एकदम स्वीकार नहीं किया और अपने समाज व धर्म में हस्तक्षेप समझा। एक कारण सामाजिक कारणों में, धार्मिक कारणों में था ईसाई धर्म का प्रचार। भारत में ईसाई मिशनरीज बड़ी भारी मात्रा में आ गए और भोले भाले भारतीयों को ईसाई बनाने लगे। हमने अफवाहों में भी इसको पढ़ा है विद्यार्थियों। इसे भारतीय जनता ने अपने धर्म में हस्तक्षेप समझा और ये बात सत्य भी थी कि उनको लालच देकर, लोभ देकर के, धमका करके हर तरह से ईसाई बनाया जा रहा था। इसी तरह से ईसाई मिशनरी स्कूल खोले जा रहे थे जहां लोगों को ईसाई बनाया जाता था। इस तरह से सरकारी नौकरी कर रहे कर्मचारियों को भी ईसाई बनने का लालच दिया जाता था, उनको पदोन्नति का लालच दिया जाता था, अच्छा वेतन देने का लालच दिया जाता था। इस तरह के लालच दे करके ईसाई मिशनरीज भारतीयों को ईसाई बना रहे थे। इसके साथ साथ एक और भी कानून पास किया अंग्रेजों ने। वो क्या कानून था? इस कानून का नाम था लेक्सी लोसी एक्ट।
इस एक्ट के अनुसार, यानी कि इस कानून के अनुसार, यदि कोई व्यक्ति कोई अन्य धर्म ग्रहण कर लेता है तो उससे पैतृक संपत्ति का अधिकार नहीं छिनेगा। अर्थात मान लो चार भाई हैं और उनमें से एक भाई ईसाई बन जाता है तो हिंदू कानून के अनुसार यदि वो धर्म बदल लेता है तो उसको पैतृक संपत्ति नहीं मिलेगी। अंग्रेज़ों ने इस कानून को बदला और एक नया कानून बनाया कि उसको पैतृक संपत्ति में हिस्सा बराबर का मिलेगा, जिससे कि ईसाई धर्म अपनाने वालों को कोई दिक्कत या चिंता ना हो, उनको पैतृक संपत्ति मिले। इस तरह के कानून से भी ईसाइयत को बढ़ावा मिला। इससे भी जनता ने हस्तक्षेप समझा अपने धर्म और समाज में, और वो अंग्रेज़ों के खिलाफ भड़क रहे थे। और विद्यार्थियों, अब देखते हैं सैनिक कारण। सेना में बगावत के लिए उत्तरदायी तत्कालिक कारण जो चर्बी वाले कारतूस थे उसको हम आरंभ में पढ़ चुके हैं। अब कुछ अन्य सैनिक कारणों को पढ़ेंगे जिनके कारण से सैनिकों में असंतोष था। सैनिकों में असंतोष का एक कारण था कम वेतन व भत्ते। भारतीय सैनिकों को अंग्रेज सैनिक की तुलना में कम वेतन व भत्ते दिए जाते थे। एक घुड़सवार सैनिक को सत्ताईस रुपये व पैदल सैनिक को सात रुपये मिलते थे, जिसमें अपना खर्चा व घोड़े के रख रखाव का खर्चा करने के बाद उसे एक दो रुपये ही बच पाते थे। इनको लेकर के सैनिकों ने अनेक विद्रोह किए। सेना में जातीय भेदभाव। सेना में गोरे व काले के आधार पर भेदभाव आम बात थी। गोरे सैनिकों के अधिकार व सुविधाएँ भारतीय सैनिकों की तुलना में कहीं अधिक थी। भारतीय सैनिकों को सूबेदार से ऊपर का पद नहीं दिया जाता था। भारतीय सैनिकों के सम्मान को ठेस। अंग्रेज अफसर ही नहीं बल्कि अंग्रेज सिपाही भी भारतीय सैनिकों के साथ दुर्व्यवहार करते थे। भारतीय सैनिकों के साथ गाली गलौच और शारीरिक हिंसा सामान्य बात थी। भारतीय सैनिकों को कमतर नस्ल का माना जाता था और उनसे घृणा करते थे। इसलिए भारतीय सैनिक अंदर ही अंदर अंग्रेजों के प्रति घृणा करने लगे थे।
भारतीय सैनिकों का असंतोष का एक कारण धार्मिक भावनाओं को आघात भी था। भारतीय सेना में धार्मिक भेदभाव भी किया जाता था। हिंदू सैनिकों को चोटी रखने व सिख सैनिकों को केस व दाढ़ी कटवाने के लिए कहा जाता था। टोपी में चमड़े की कलगी लगाने के लिए हिंदुओं को मजबूर किया जाता था। इसी तरह से मुस्लिम सैनिकों को दाढ़ी रखना वर्जित किया जाता था। इस तरह उनकी धार्मिक भावनाओं से अंग्रेज़ छेड़छाड़ करते थे, जिससे सैनिक नाराज़ रहते थे। सामान्य सेवा भर्ती अधिनियम। भारतीय परंपरा में विदेश जाना पाप माना जाता था, जबकि अंग्रेज़ भारतीय सैनिकों को विदेश लड़ने के लिए ले जाते थे। एक बार सैतालीसवीं रेजिमेंट ने बर्मा जाने से इसलिए मना कर दिया कि विदेश जाने से उनका धर्म भ्रष्ट हो जाएगा। इससे अंग्रेज़ भी बड़े खफा थे इस परंपरा के कारण और 1856 ईस्वी में सामान्य सेवा भर्ती अधिनियम पास किया, जिसके अनुसार भर्ती के समय ही प्रत्येक सैनिक को यह लिखकर देना पड़ता था कि भारत से बाहर जहाँ भी हमें युद्ध के लिए ले जाया जाएगा, हम वहीं जाएँगे। इस तरह हम पाते हैं कि भारतीय सैनिकों के साथ दुर्व्यवहार ने सैनिकों के परिवारों को भी नाराज़ कर दिया था। इसी कारण से आम जनता व सैनिक अफवाहों में आसानी से विश्वास कर लेते थे। इस तरह हम देखते हैं कि सेना में भी असंतोष के अनेक कारण थे। अठारह की क्रांति के अनेक आर्थिक कारण भी थे, जिससे भारत में रोष था। भारत में अंग्रेज़ों की व्यवस्था शोषणकारी थी। यह एक औपनिवेशिक शोषणकारी व्यवस्था थी, जिसमें भारत की लूट की गई। भारतीय कारीगरों और किसानों के माल को कोड़ियों के भाव खरीदा जाता था, जिससे भारतीय किसान और कारीगर बर्बाद हो गए। उस समय लॉर्ड विलियम बेंटिंक, जो गवर्नर जनरल थे भारत के, उनके शब्द सुनो विद्यार्थियों, उन्होंने क्या कहा? व्यापार वाणिज्य के इतिहास में इस गंभीर स्थिति का साक्ष्य ढूंढना कठिन है। सूती वस्त्र बुनकरों की अस्थियाँ भारत के मैदानों को सफ़ेद बना रही हैं।
अर्थात भारतीय कारीगर सूती कपड़ा बनाने वालों के रोज़गार खत्म कर दिए और वो भूख से मरने लगे थे। आप चित्र में देख रहे हैं किस तरह से कारीगरों को पीटा जा रहा है, उनके बच्चों को छीना जाता था। ऐसे ही कृषि करने वाले लोगों के साथ कैसा दुर्व्यवहार किया जाता था, कैसे खेतों में बैठकर अंग्रेज़ स्वयं सारा माल उठवा लेते थे। दोषपूर्ण भूमिकर व्यवस्था। अंग्रेज़ों ने भारत में जितने भी भूमि कर इकट्ठा करने की विधियाँ लागू की, वे सभी दोषपूर्ण थी, चाहे वो स्थायी बंदोबस्त था, चाहे वो रैयतवाड़ी बंदोबस्त था और चाहे वो महलवाड़ी बंदोबस्त था। उत्तरी भारत में महलवाड़ी बंदोबस्त लागू किया गया था, जिसमें लगान समय समय पर बढ़ाने का प्रावधान था तथा पूरा गाँव लगान जमा कराने के लिए सामूहिक रूप से जिम्मेदार होता था। यदि लगान जमा ना करा सके तो पूरे गाँव को सजा मिलती थी। इसलिए पूरे गाँव में अर्थात सामूहिक रूप से सभी अंग्रेज़ों के प्रति नाराज़ हो जाते थे, क्योंकि जब सबको सजा मिलती थी तो पूरा गाँव अंग्रेज़ों के खिलाफ हो जाता था। इस तरह की दोषपूर्ण भूमिकर व्यवस्था से किसान बर्बाद हो रहे थे, ना उनका ठीक ढंग से रहना सहना हो पाता था और उनके खेत भी बर्बाद होते जा रहे थे। अंग्रेज़ों की शोषणकारी नीतियों के कारण भुखमरी और बेरोजगारी भी फैलती जा रही थी। किसानों के पास इतना भी नहीं बच पाता था कि वो साल भर खा सके। इसी तरह से कारीगरों के पास भी काम नहीं मिल पाता था, बर्बाद हो रहे थे लोग। सर सैयद अहमद खान लिखते हैं, कुछ लोग इतने गरीब थे कि वे एक एक आने अथवा एक एक सेर आटे के लिए प्रसन्नतापूर्वक विद्रोहियों के साथ मिल जाते थे। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में राजनीतिक कारणों की भी महत्वपूर्ण भूमिका रही। अंग्रेज़ों की साम्राज्य विस्तार नीति ने न केवल आमजन को बल्कि राजा महाराजाओं को भी नाराज़ कर दिया था। इन राजनीतिक कारणों में सहायक संधि की भी एक महत्वपूर्ण भूमिका रही है। सहायक संधि वेल्जली द्वारा सत्रह सौ अट्ठानवे में तैयार की गई एक व्यवस्था थी, जिसके अनुसार अंग्रेज़ों के साथ संधि करने वाले भारतीय शासक को कुछ शर्तें माननी पड़ती थी। इन शर्तों के कारण भारतीय राजाओं की सारी स्वतंत्रता छिन गई थी। ये शर्तें देखते हैं विद्यार्थियों एक बार बारी बारी से।
पहली शर्त थी, अंग्रेज़ अपने सहयोगी की बाहरी और आंतरिक चुनौतियों से रक्षा करेंगे। दूसरी शर्त थी, सहयोगी पक्ष के भू क्षेत्र में एक ब्रिटिश सैनिक टुकड़ी तैनात रहेगी। तीसरी शर्त थी, सहयोगी पक्ष को इस टुकड़ी के रखरखाव की व्यवस्था करनी पड़ेगी। चौथी शर्त थी, सहयोगी पक्ष न तो किसी और शासक के साथ संधि करेगा और न ही अंग्रेज़ों की अनुमति के बिना किसी से युद्ध में हिस्सा लेगा। इसमें पांचवी शर्त थी, सहयोगी पक्ष के यहाँ एक अंग्रेज़ रेजिडेंट रहेगा। इस तरह से विद्यार्थियों, इस सहायक संधि की शर्तों को हम ध्यान से देखें तो समझ में आता था कि इस संधि के द्वारा अंग्रेज़ों ने भारतीय शासकों को धीरे धीरे अपना गुलाम बना लिया। दूसरी एक और नीति भी अंग्रेज़ों की थी, वो थी लैप्स की नीति। यह लॉर्ड डलहौजी की उग्र साम्राज्यवादी नीति थी। इस नीति के तहत उसने सात भारतीय राज्यों का विलय अंग्रेज़ी राज्य में किया। इसके लिए उसने चार प्रकार के नीतियाँ अपनाई। वो क्या थी चार प्रकार की नीतियाँ? बारी बारी से देखते हैं। पहली नीति है, गोद पुत्र को राज का उत्तराधिकारी न मानना। इस नीति के तहत झांसी, सतारा आदि राज्यों का अपने साम्राज्य में विलय कर लिया, क्योंकि इन राजाओं ने पुत्र गोद लिए थे युद्धों के द्वारा। इस नीति के तहत अठारह में पंजाब का विलय अंग्रेज़ी राज्य में कर लिया। तीसरा, कुशासन का आरोप लगाकर। इस नीति के तहत अठारह ईस्वी में अवध का विलय अंग्रेज़ी राज में कर लिया गया। चौथा, पेंशन व उपाधियाँ समाप्त करके। डलहौजी ने उन राजाओं को भी खत्म कर दिया जो पेंशन या अंग्रेज़ों द्वारा दी गई उपाधियों पर आधारित थे। इस नीति के तहत कर्नाटक, तंजौर, कानपुर के नाना साहब को खत्म किया गया, यानी कि इनकी पेंशन और उपाधियाँ बंद कर दी गई। भारत के मुगल सम्राट बहादुर शाह ज़फ़र के प्रति अनादर भाव। 1818 ईस्वी में अंग्रेज़ों ने मुगल सम्राट को न मानते हुए सर्वोच्चता प्राप्त कर ली थी। 1835 में मुगल सम्राट के नाम के सिक्के जारी करना बंद कर दिया गया था।
लॉर्ड कैनिंग ने यह घोषणा कर दी थी कि बहादुर शाह ज़फ़र की मृत्यु के बाद मुगल बादशाह का पद समाप्त कर दिया जाएगा और इस तरह से अंग्रेज़ों ने भारत में सर्वोच्चता प्राप्त कर ली और आम जन जो मुगल बादशाह के प्रति आदर भाव रखता था, वो इन घोषणाओं से मन ही मन में उद्वेलित और विद्रोही होने लगा था। सत्ता का विदेशी स्वरूप। भारत का शासन अंग्रेज़ों ने तलवार के बल पर प्राप्त किया था। इसके कानून नियम हज़ारों मील दूर बैठे संचालक बनाते थे। यहाँ प्रशासनिक अधिकारी भारतीयों को हीन समझते हुए उन पर अत्याचार करते थे। भारतीयों को न्याय भी नहीं मिलता था और मिलता भी था तो देरी से वह बड़े खर्चे के बाद मिलता था। इसलिए भारतीय लोग इन विदेशी अंग्रेज़ों से घृणा करते थे। भारतीयों को उच्च नौकरियों से वंचित रखना। कंपनी के शासन में उच्च प्रशासनिक पदों पर भारतीयों को नियुक्ति नहीं दी जाती थी। सेना में सूबेदार व सिविल में सदर अमीन से ऊँचा पद भारतीयों को नहीं मिलता था। इस तरह से भारतीयों को उच्च पद ना मिलने के कारण भारतीय अपने को हीन समझते थे और अंग्रेज़ों से घृणा करने लगे थे। तो विद्यार्थियों, इस तरह हम देखते हैं कि अठारह का प्रथम स्वतंत्रता संग्राम आरंभ होने के अनेक कारण थे जिनको हमने पढ़ा। अब विद्यार्थियों, एक अलग से टॉपिक हम पढ़ते हैं, क्रांति के कारणों में ही है कि भाई अवध में क्रांति या अधिक मात्रा में विद्रोह क्यों हुआ। अवध क्षेत्र में ही सबसे अधिक क्रांतिकारी गतिविधियाँ और घटनाएँ क्यों हुई? अठारह के प्रथम स्वतंत्रता संग्राम का अवध पर व्यापक प्रभाव रहा। इसके अनेक कारण थे। इसका कारण, सबसे बड़ा कारण था अठारह में अवध का ब्रिटिश साम्राज्य में विलय। विद्यार्थियों, अठारह ईस्वी में कुशासन का आरोप लगाकर अवध का अंग्रेज़ी साम्राज्य में विलय कर लिया गया। कहा गया कि नवाब वाजिद अली शाह का शासन ठीक नहीं है, उसे राज करना नहीं आता है। सच्चाई यह थी कि कंपनी ने नवाब के अधिकार में कुछ छोड़ा ही नहीं था, वो सारे अधिकार स्वयं ही प्रयोग करते थे। इसलिए नाम मात्र का झूठा आरोप लगा करके उन्होंने अवध का विलय कर लिया था, जिससे अवध की जनता बहुत अधिक नाराज़ अंग्रेज़ों से हो गई।
जैसी अवध का विलय किया गया, पूरे अवध में भावनात्मक उथल पुथल फैल गई। अवध के नवाब को कलकत्ता भेज दिया गया। अवध की जनता नवाब को बहुत चाहती थी। कहते हैं कि जब वे लखनऊ से कलकत्ता के लिए निकले तो अवध की जनता कानपुर तक उनके साथ विलाप करती हुई उनके पीछे पीछे आ गई। एक ने लिखा है, देह से जान जा चुकी थी, शहर की काया बेजान थी। एक लोकगीत में गाया गया, अंग्रेज बहादुर आइन मुल्क ले लेनो। इस तरह से भावनात्मक रूप से गीत भी लिखे गए, गीत भी गाए गए और नवाब को हटाने से लोग बहुत भावुक हो गए थे और अंग्रेजों से घृणा करने लगे थे। अवध पर सहायक संधि थोपना। 1801 ईस्वी में अवध पर सहायक संधि थोप दी गई थी और अवध की सेना खत्म कर दी गई थी और उसकी जगह ब्रिटिश सेना ने ले ली थी। प्रशासनिक मामलों में दरबार में मौजूद अंग्रेज रेजिडेंट का पूरा हस्तक्षेप रहता था। इसलिए जिस दिन अवध ने सहायक संधि पर हस्ताक्षर किए थे विद्यार्थियों, उसी दिन अवध की स्वतंत्रता खत्म हो गई थी। नवाब नाम मात्र का ही चला रहा था। उच्च कुलीन वर्ग के हितों पर चोट। अवध के विलय से दरबारी कुलीन वर्ग बर्बाद हो गया। इन कुलीनों को नवाब की तरफ से विशेषाधिकार प्राप्त थे जो अंग्रेजों ने खत्म कर दिए। इनकी सुख सुविधा और समाज में प्रतिष्ठा खत्म हो गई और ये अंग्रेजों के विरोधी हो गए। अवध के ताल्लुकदारों की जागीरें छीनना। अवध के ताल्लुकदार बड़े जमींदार होते थे। बड़े बड़े ताल्लुकदारों के पास बारह हजार तक सैनिक होते थे। अंग्रेजों ने बहुत से ताल्लुकदारों की जमीन छीन ली, उनकी सेना भंग कर दी, उनके सैनिक और न्यायिक अधिकार खत्म कर दिए, उनके किलों को नष्ट कर दिया गया। ताल्लुकदारों की नाराजगी के साथ उनकी मातहत जनता भी अंग्रेजों की विरोधी हो गई, क्योंकि उन ताल्लुकदारों के मातहत जो जनता थी अपने ताल्लुकदार की बड़ी वफादार होती थी, उसी के इशारों पर काम करती थी और जनता का ताल्लुकदारों से बड़ा भावनात्मक लगाव भी था, इसलिए जनता में रोष फैल गया। अवध के किसानों पर अत्याचार। अवध की भूमि बहुत उपजाऊ थी, इसमें नील और कपास की खेती बहुत होती थी, जो अंग्रेजों की मुख्य फसल थी, और किसानों को नील और कपास बोने के लिए यहाँ मजबूर किया जाता था, जिससे अवध के किसान नाराज थे। और अवध के विलय के बाद तो किसान विद्रोह पर ही उतर आए थे।
एक कारण भी था अवध के सैनिक। अंग्रेज़ों की सेना में सबसे अधिक सैनिक अवध से थे। अवध को बंगाल आर्मी की पौधशाला कहा जाता था। परंतु इन सैनिकों में भी कई प्रकार के रोष थे अवध के सैनिकों में। एक तो हमने पढ़ा कारतूसों वाला भय, यानी कि चर्बी वाले कारतूसों कारण अवध के सैनिक भी नाराज़ थे और क्रांति का आरंभ करने वाले पहले क्रांतिकारी मंगल पांडे भी अवध के ही रहने वाले थे। दूसरा, समय पर छुट्टियाँ नहीं मिलती थी सैनिकों को। फिर सैनिकों पर नस्ली गाली गलोच और तंज कसते थे। धार्मिक भेदभाव करके और धार्मिक रीति रिवाजों का मज़ाक उड़ाते थे। इस तरह से सैनिक भी नाराज़ थे और ज़्यादातर सैनिक अवध के थे, इसलिए अवध क्षेत्र में सैनिकों की नाराज़गी ज़्यादा फैली। किसान व सेना में भी सीधा सीधा संबंध था विद्यार्थियों। अंग्रेज़ों की सेना में सैनिक किसान परिवारों से थे। हर सैनिक किसी न किसी किसान का बेटा, भाई व पिता था। एक भाई हल जोतता था तो दूसरे ने वर्दी पहन ली थी और सेना में चला गया था। जब अंग्रेज़ गाँव में किसान पर अत्याचार करता था तो सेना में भर्ती उसका सैनिक भाई नाराज़ हो जाता था। इसी तरह जब सेना में अंग्रेज़ भारतीय सैनिकों के साथ गाली गलौज करता था या धार्मिक भेदभाव भी करता था तो गाँव में सारा परिवार नाराज़ हो जाता था। इस तरह से किसान और सेना में जो संबंध थे, इनके कारण सेना और ग्रामीण क्षेत्र में सब जगह अंग्रेज़ों के खिलाफ नाराज़गी फैल जाती थी। तो विद्यार्थियों, हमने अठारह की क्रांति या प्रथम स्वतंत्रता संग्राम के कारण देखे। हमने सामाजिक, आर्थिक, राजनीतिक, धार्मिक, सैनिक और अवध क्षेत्र में सबसे अधिक क्रांति क्यों फैली, ये सभी कारण हमने देखे। इसी के साथ आज का व्याख्यान समाप्त होता है। अब इस व्याख्यान से संबंधित अभ्यास के प्रश्न जो विद्यार्थियों आपने अपनी नोटबुक में करने हैं। पहला प्रश्न, अठारह की क्रांति के दो धार्मिक व सामाजिक कारणों का वर्णन करो। दूसरा प्रश्न, अठारह की क्रांति के दो सैनिक कारणों का वर्णन करो। तीसरा प्रश्न, अठारह की क्रांति के दो आर्थिक कारणों का वर्णन करो। चौथा प्रश्न, अठारह की क्रांति के दो राजनीतिक कारणों का वर्णन करो। कुछ बड़े प्रश्न भी करने हैं। अठारह की क्रांति में अफवाहों व भविष्यवाणियों का क्या योगदान है? दूसरा बड़ा प्रश्न है, अठारह की क्रांति अवध में फैलने के क्या कारण थे? इसी के साथ आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।